हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में आज मैं आप लोगों को लेखा शास्त्र के अध्याय दो को पढ़ाने वाला हूँ। तो चलो शुरू करते हैं अध्याय दो को। तो अध्याय दो का नाम है लेखांकन के सिद्धांत। तो लेखांकन के सिद्धांत में सबसे पहले हम शब्दावली देखेंगे, क्योंकि आपके बुक में शब्दावली दिया हुआ है। तो शब्दावली देखो, शब्दावली में पहला जो टॉपिक है, है ना, लेखांकन के सिद्धांत ही दिया हुआ है। ये लेखांकन के सिद्धांत क्या होता है? लेखांकन के सिद्धांत होता है लेखांकन के उन नियमों से जो लेखांकन के दौरान वित्तीय व्यवहारों को सही दिशा निर्देशित करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? लेखांकन के सिद्धांत कहते हैं। दूसरा है लेखांकन प्रमाप। लेखांकन प्रमाप क्या होता है? लेखांकन के पारदर्शिता, समरूपता, निश्चितता, तुलनात्मक एवं सार्वभौमिकता बनाए रखने के लिए विकास किए गए प्रमाप, प्रमापित, प्रमापित सिद्धांत को क्या कहते हैं? सिद्धांत तथा नियम को ही हम क्या कहते हैं? लेखांकन के प्रमाप कहते हैं। इसके बाद तीसरा टॉपिक देखो, आधारभूत सिद्धांत। आधारभूत सिद्धांत क्या होता है? ऐसे सिद्धांत व्यवहारों की वह दशा प्रकट करते हैं जिसमें परिवर्तन करना संभव नहीं है, है ना। आधारभूत सिद्धांत वो है जिसे हम परिवर्तन नहीं कर सकते। इसके बाद देखो नेक्स्ट है मूलभूत मान्यताएं। मूलभूत मान्यताएं क्या होते हैं? वे मान्यताएं जिनके आधार पर लेखांकन सिद्धांतों का निर्माण तथा वित्तीय व्यवहारों का लेखा किया जाता है, उसे हम मूलभूत मान्यताएं कहते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है परिवर्तनशील सिद्धांत। परिवर्तनशील सिद्धांत क्या होता है? ऐसे सिद्धांत जिन्हें व्यवसाय की प्रकृति के अनुरूप भिन्न-भिन्न व्यवसायी स्वतंत्र रूप से अपनाते हैं, उसे हम परिवर्तनशील सिद्धांत कहते हैं। अवधारणाएं, लेखांकन की वे, वे तर्कसंगत युक्तियां, मान्यताएं एवं शर्तें जिन्होंने लेखांकन सिद्धांतों के निर्माण के आधार पर, निर्माण को आधार प्रदान किया है, उसे हम क्या कहते हैं? अवधारणाएं कहते हैं। लेखांकन इकाई की मान्यता। लेखांकन इकाई की मान्यता क्या होता है? तो व्यवसाय के अस्तित्व को व्यवसायी से पृथक कर, पृथक मानने की मान्यता को हम कहते हैं लेखांकन इकाई की मान्यता कहते हैं। इसके बाद अगला है आई सी ए आई, है ना। आई सी ए आई क्या होता है? तो इसका फुल जो फॉर्म है वो है the institute of charter accountant of India दिया हुआ है, इसका फुल फॉर्म है ना। I A S, I A S का फुल फॉर्म यहाँ पे देखो, आई ए एस एक और होता है जिसे हम जैसे कलेक्टर है ना, कलेक्टर रैंक के अधिकारी, जिला सी ओ, उसके ऊपर में जो जो अधिकारी होते हैं उसे हम आई ए एस अधिकारी कहते हैं। तो सिंपल शब्दों में कहा जाए तो आई ए एस अधिकारी जो है I A S same to same जैसे यहाँ पे लिखा है ना आई ए एस, और यहाँ पे आई ए एस का मतलब ये अकाउंटेंट से संबंधित है, तो इसमें थोड़ा सा ए के जगह में बदलाव हुआ है, बाकी सेम टू सेम रहता है ना।
तो यहाँ पे आई ए एस का फुल फॉर्म क्या है? इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है। देखो इसके बाद I F R S दिया हुआ है, ये फॉरेस्ट विभाग का भी होता है, सेम टू सेम फॉरेस्ट विभाग में, लेकिन यहाँ पे Accountancy से संबंधित है तो यहाँ पे थोड़ा सा बदलाव रहेगा। इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड कहा जाता है I F R S का फुल फॉर्म। दोहरा प्रणाली क्या होता है? दोहरा प्रणाली होता है लेखांकन की एक प्रणाली जिसके अंतर्गत सौदे के दोनों रूपों से प्रभावित दोनों पक्षों में लेखा किया जाता है, उसे हम दोहरा प्रणाली कहते हैं। इसके बाद है डेबिट और एक होता है क्रेडिट। डेबिट और क्रेडिट के बारे में आपको पता होगा। तो सौदे की रकम खाते के बाएं हाथ की ओर लिखना अर्थात व्यवसाय के स्वामी का ऋणी होना क्या कहलाता है? डेबिट कहलाता है। और क्रेडिट आपके अकाउंट में अगर पैसा आता है तो वो डेबिट कहलाता है ना। तो पढ़ लेते हैं। सौदे की रकम खाते के दाएं हाथ की ओर लिखना अर्थात व्यवसाय के स्वामी का भुगतान प्राप्त करने का अधिकारी होना, ये कहलाता है क्रेडिट कहलाता है। तो क्रेडिट और डेबिट आपको समझ में आ गया। चलो नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, अगला क्या है? अगला है रोकड़, है ना। देखो रोकड़ आधारित लेखांकन क्या होता है? रोकड़ आधारित लेखांकन लेखा पुस्तकों में लेन दोनों की प्रविष्टि रोकड़ प्राप्ति तथा रोकड़ भुगतान के आधार पर करना, ये कहलाता है रोकड़ आधारित लेखांकन कहलाता है। इसके बाद जो अगला टॉपिक है वो है उपार्जन आधारित लेखांकन। ये उपार्जन आधारित लेखांकन क्या होता है? तो लेखा पुस्तकों में लेन देनों की प्रविष्टि लेन देन या सौदे के समय करना, भले ही रोकड़ प्राप्त हुई हो या ना हो, है ना। लेन देन के समय जैसे आप सामान खरीदते हो और बेचते हो, ठीक है, तो उस समय लेन देन के समय जो करते हैं उसे उपार्जन आधारित लेखांकन कहा जाता है। इसके बाद आते हैं 2.1 में, है ना, तो 2.1, तो 2.1 क्या है? लेखांकन की आधारभूत मान्यताएं या अवधारणाएं कह रहा है। यहाँ पे ये पूरा टॉपिक आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं, इसमें कुछ भी नहीं दिया है, कुछ भी नहीं दिया है ना, तो ये हम पढ़ेंगे ही नहीं क्योंकि ये फालतू है। जो मेन टॉपिक है उसको हम पढ़ने वाले हैं। तो जैसे मेन टॉपिक क्या है, ये है आपका, और इतना भी इम्पोर्टेंट नहीं है ये टॉपिक, बस इसको पढ़ना है हमें, ज़्यादा कुछ इसमें जानने की ज़रूरत नहीं है। तो चलो देखते हैं। अतः लेखांकन की मान्यताओं या लेखांकन की अवधारणाओं से तात्पर्य विभिन्न व्यावसायिक सौदे को लिखने हेतु व्यक्त किए गए तर्कसंगत विचारों से है, जिन्हें बिना प्रमाण के ही स्वीकार कर लिया जाता है। देखो यहाँ पे जो लेखांकन के जो अस्तित्व और अवधारणा से संबंधित जो बता रहा है ना, इसमें सिर्फ बिना मतलब प्रमाण के आप स्वीकार कर लेते हो, कह रहे हैं बिना प्रमाण के स्वीकार कर लेते हो, इसी को आप अस्तित्व या अवधारणाएं भी बोल सकते हो, कह रहा है ये। चलो आगे देखो यहाँ पे और क्या है।
यहाँ पे थोड़ा सा लिखा हुआ, इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक तो नहीं है, छोटा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक दो तीन शब्दों का है, लेकिन मैं पूरा इसको पढ़ के बता देता हूँ। उपरोक्त उपरोक्त विवेचन के आधार पर यह कहा जा सकता है कि लेखांकन की मान्यताओं या अवधारणाओं में व्यावसायिक लेन देनों का लेखांकन करने के लिए उन सभी स्वीकृत तथ्य, तथ्यों, विचारों तथा कल्पनाओं को शामिल किया जाता है जिनसे लेखांकन सिद्धांतों को प्रतिपादित करना संभव हुआ है। लेखांकन की प्रमुख मान्यताओं का वर्णन निम्नानुसार है। तो अब कुछ बिंदु पॉइंट दिया रहेगा, चार पांच बिंदु पॉइंट है, उनको देख लेते हैं। तो इनमें से जो पहला बिंदु पॉइंट है वो है लेखांकन अस्तित्व की मान्यताएं या अवधारणाएं दिया हुआ है इसमें। तो देखो क्या कहता है ये लेखांकन अस्तित्व की मान्यताएं और अवधारणाएं, ये हम जानते हैं इस वीडियो में, है ना। तो इस टॉपिक को पढ़ेंगे तो पता चल जाएगा। तो देखो, व्यवसाय का अस्तित्व उसके स्वामी से पृथक एवं स्वतंत्र होता है। लेखांकन में स्वामी द्वारा व्यवसाय के साथ किए गए लेन देन उसी प्रकार माने जाते हैं जैसे कि बाहरी व्यक्ति ने किए हो। यही कारण है कि स्वामी द्वारा व्यवसाय में लगाया गया धन व्यवसाय का दायित्व माना जाता है। इसी प्रकार स्वामी द्वारा समय समय पर व्यवसाय से निकाले गए धन का हिसाब रखा जाता है। अतः स्वामी के लेन देनों को लिखने के लिए पूंजी खाता खोला जाता है। पृथक व्यवसाय अस्तित्व की अवधारणा सभी प्रकार के व्यवसायों में विद्यमान है, चाहे वह व्यवसाय एकांकी हो या साझेदार हो, व्यवसाय या फिर कंपनी हो, कंपनी की हो, है ना। तो लेखांकन की इस अवधारणा से व्यवसाय की लाभ हानि तथा आर्थिक स्थिति का सही आकलन संभव हुआ है। इसके बाद अगला टॉपिक देखते हैं। दूसरा जो है आपका मुद्रा से संबंधित है। तो देखो, मुद्रा मापन की मान्यताएं या अवधारणाएं। मुद्रा मापन की मान्यता और अवधारणाएं क्या होता है, चलो पढ़ते हैं, पता चल जाएगा। लेखांकन सामग्री में उन्हीं क्रियाओं को सम्मिलित किया जाता है जिनका प्रतिफल मुद्रा में पाया जाता है ना। मुद्रा मतलब पैसे संबंधित है। ऐसा प्रतिफल जिसका मापन मुद्रा में संभव नहीं है, लेखांकन की दृष्टि में दृष्टि से अनुपयोगी है। जैसे उत्पादन की उत्पादन की एक मिनट कहाँ पे है, हाँ, उत्पादन की रणनीति, एक मिनट कुछ टॉपिक छूट रहा है क्या, नीति। जैसे कि उत्पादन की नीति क्या है, माल किसका अच्छा है आदि तथ्यों को मुद्रा द्वारा व्यक्त नहीं किया जा सकता है। अतः ये बातें लेखा कर्म में लेखांकन की दृष्टि से अनुपयोगी होता है।
इसके बाद देखो अगला क्या है, मुद्रा मुद्रा मापन की अवधारणा यह स्पष्ट करती है कि मुद्रा ही एक ऐसा मापदंड है जिसमें हम व्यवसाय में खरीदी गई वस्तुओं, संपत्तियों, व्यवसाय के देनदारों, लेनदारों, समय समय पर प्राप्त होने वाले आय व किए गए किए जाने वाले व्ययों का योग लगा सकते हैं तथा व्यवसाय के संपूर्ण हिसाब को सार्वधारण के समझ के अनुसार रख सकते हैं। तीसरा टॉपिक है चालू व्यवसाय की मान्यताएँ या अवधारणाएँ। लेखा पुस्तकों में व्यवहारों का लेखा इस आधार पर किया जाता है कि व्यापार लंबे समय तक चलता रहेगा और लेखा लंबा समय तक चलता रहेगा और बंद नहीं होगा। दीर्घकालीन व्यापार अल्पकालीन या अस्थायी व्यापार की अपेक्षा अच्छा माना जाता है। इसके निम्न कारण हैं। पहला है दीर्घकालीन व्यापार में विनियोजक धन लगाने के लिए आतुर रहता है, है ना। जैसे लंबा टाइम का है तो शेयर खरीद के रखते हैं ना एक साथ, तो वही है दीर्घकालीन से संबंधी समझो। इसके बाद दूसरा है व्यापार के माल और संपत्ति तथा हिसाब किताब के मूल्य के मूल्य के बारे में अनुमान नहीं लगाता। तीसरा है संपत्ति पर घिसावट उसके संभावित अवधि के आधार पर लगाई जाती, ना कि बाजार मूल्य पर कह रहे हैं। यही कारण है कि जब वर्ष समाप्त होता है और अंतिम खाता बनाया जाता है तब आदत एवं पूर्वदत्त व्ययों का लेखा किया जाता है, क्योंकि लेखापाल यह जानता है कि व्यवसाय भविष्य में चालू रहेगा और ये समायोजन आगे आने वाले वित्तीय वर्ष में समायोजित हो जाएगा या हो जाएंगे, कह रहे हैं ना। इसके बाद इसका चौथा टॉपिक और ये अंतिम टॉपिक है, लेखा अवधि की मान्यताएं या अवधारणाएं। क्या होता है भाई लेखा अवधि की मान्यताएं या अवधारणाएं, तो इसको देख लेते हैं। क्या कह रहा है, व्यवसाय के भविष्य में चालू रहने की अवधारणाएं यह स्पष्ट करती है कि व्यवसाय अनिश्चित काल तक चलता रहेगा। यह अवधि इतनी लंबी होती है कि कोई भी व्यवसाय व्यवसाय की समाप्ति तक परिणामों को जानने के लिए इतनी प्रतीक्षा नहीं करेगा। व्यवसाय की समाप्ति पर ही वह लग गई पूंजी एवं व्यवसाय समाप्त होने के समय उपलब्ध पूंजी की तुलना के परिणामों को जान सकता है। अतः लेखांकन की एक निश्चित अवधि होनी चाहिए ताकि उक्त अवधि के परिणामों को प्राप्त किया जा सके, वित्तीय स्थिति का सही आकलन संभव हो। व्यवसाय की प्रकृति एवं लेखांकन उद्देश्यों को ध्यान में रखकर लेखा अवधि का निर्धारण किया जाना चाहिए। सामान्यतः यह अवधि एक वर्ष होती है। मेलों में लगाए गए व्यवसाय या मौसमी व्यवसाय की जीवन अवधि ही उनकी लेखा अवधि होती है।
अब आते हैं दो दशमलव दो में ना, तो महत्वपूर्ण अवधारणाएं यहाँ पे दिया हुआ है। जैसे कि यहाँ पे है एक है लागत अवधारणा। यहाँ पे लेखांकन का बात नहीं कर रहा है, यहाँ पे सिर्फ कह रहा है कि लागत अवधारणा, मतलब लागत क्या होता है आपको पता है, है ना। जो सामान आप खरीदते हो, खरीदते नहीं, इसके ये है लागत, मतलब जो कंपनी है ना, उस कंपनी में एक सामान को बनाने में कितना पैसा लगा वही लागत कहलाता है। तो चलो पढ़ लेते हैं क्या कहना चाह रहा है ये। लेखांकन की इस अवधारणा के अनुसार प्रत्येक माल अथवा संपत्ति का लेखा वास्तविक लागत पर करना चाहिए कह रहा है, भले ही उस माल अथवा संपत्ति का लागत मूल्य बाजार मूल्य से कम हो या ज़्यादा हो। मतलब जो खर्चा वही आ रहा है ना एक सामान को बनाने में, अब जो बनाने में आ रहा है हो सकता है बाजार में वो सामान कम में मिले या ज़्यादा मिले, लेकिन बनाने में जो खर्चा आ रहा है उसको लागत अवधारणा के अंतर्गत लेना है। इसके बाद है द्विपक्षीय अवधारणाएं। द्विपक्षीय अवधारणाएं क्या होते हैं? द्विपक्षीय अवधारणाएं वह अवधारणा है जो यह स्पष्ट करती है कि प्रत्येक सौदे में दो पक्ष होते हैं ना, जिसमें एक पक्ष नामे और दूसरा पक्ष जमा, मतलब क्रेडिट और डेबिट की बात कर रहा है। इस प्रकार प्रत्येक सौदे का लेखांकन इसी आधार पर किया जाता है। इसके बाद आते हैं तीसरा टॉपिक है वसूली की अवधारणा। क्या होता है वसूली की अवधारणा? वसूली संबंधी अवधारणा के अनुसार जिस तिथि पर माल अथवा वस्तु क्रेता को सुपर्द की गई है, मतलब बेची गई या बेची गई है ना, वह तिथि सौदे की तिथि मानी जाती है। अर्थात आदेश की तिथि अथवा माल के निर्माण की तिथि को विक्रय तिथि नहीं माना जाता है। इस मान्यता के अनुसार लेन देनों को लेखांकन उपार्जन मतलब वसूली आधार पर किया जाता है। लेन देनों के होते ही उपार्जन आधार पर उसका लेखांकन किया जाता है। इसके बाद अगला जो टॉपिक है वो है पूंजी। पूंजी अवधारणा क्या होता है? पूंजी अवधारणा, इस अवधारणा के अनुसार पूंजी से संबंधित व्यवहारों को लेखा अलग से किया जाना चाहिए कह रहा है। व्यवसाय के शुद्ध लाभ अथवा हानि को एकल व्यापार एवं साझेदारी फर्म में पूंजी खाते में हस्तांतरित कर दिया जाता है, परंतु प्रमंडल की दिशा में ऐसा नहीं किया जाता। इस अवधारणा के आधार पर व्यवसाय के लाभार्जन शक्ति का पता लगाया जा सकता है। पांचवा टॉपिक है अनुरूपता की अवधारणा। इस अवधारणा के अनुसार वित्तीय वर्ष वास्तविक लाभ अथवा हानि की गणना करने के लिए चालू वर्ष, चालू वर्ष के सभी आय व्यय को सम्मिलित करना चाहिए। अर्थात चालू वर्ष में अदत्त व्यय, पूर्वदत्त व्यय, उपार्जित आय, अनुप, अनुपार्जित आय को भी शामिल किया जाना चाहिए, जिससे कि सही सही परिणाम सामने आ सके, है ना।